हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आप सभी के YouTube channel market movement today. आज मैं बात करूंगा GTL infra के बारे में। GTL infra के बारे में जो कुछ भी निगेटिविटी और पॉजिटिविटी दिमाग में सबके चल रहा है कि आखिर GTL infra में कब हम लोगों को वो तेज़ी देखने को मिलेगा और क्या इसकी सच्चाई है, क्या ये कंपनी डिलिस्टिंग होने वाला है, ये सारी चीज़ पे चर्चा करूंगा। आज का जो वीडियो होने वाला है कोई टिप्स ट्रिक्स वाला नहीं होने वाला है और ना ही कोई अलग से कुछ इंटरटेनिंग वीडियो होने वाला है। ये एक GTL infra की सच्चाई मैं आज बताने वाला हूँ। जो लोग भी GTL infra में अगर निवेश किए हैं उन लोगों के लिए जानना काफ़ी ज़रूरी है कि आखिर GTL infra में हम निवेश किए हैं तो क्यों किए हैं, क्या ये GTL infra आने वाले समय में हमें वो तेज़ी देखने को मिलेगा, क्या GTL infra में अगर हम एक हज़ार लगाए हैं या सौ रुपया भी लगाए हैं क्या वो सौ रुपया भी हमें डूबते हुए देखने को मिलेगा। ये सारी जानकारी इस वीडियो में हम दूंगा और वीडियो पूरा देखिएगा तो इस चीज़ को बहुत बेहतर ढंग से समझ पाइएगा, नहीं तो नहीं समझ पाइएगा। देखिए सीधी सी चीज़ है, GTL infra एक बार गौर से समझिए कि आखिर GTL infra एक रुपया साठ पैसे का क्यों मिल रहा है। आप खुद समझिए एक रुपया साठ पैसे का क्यों मिल रहा है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि इसके ऊपर ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है और कर्ज के मारे कंपनी अपने लेवल को ग्रोथ धीरे धीरे कर रहा है, अपने कर्ज को चुका रहा है बट धीरे धीरे, और बहुत ज़्यादा कर्ज है। समझिए इस चीज़ को। मैं GTL infra से लगातार मेरा जो भी लोग मेरे चैनल पे विजिट करते हैं, जो भी इन्वेस्टर हैं, उनको पता है कि मैं GTL infra से लगातार रिलेटेड अपडेट देता हूं। GTL infra में मैं ये कभी नहीं बोलता हूं कि आप लोग एक लाख रुपया लगा दो, दस हज़ार लगा दो, पचास हज़ार लगा दो, कभी मैं नहीं बोलता हूँ। GTL infra में आप लोग, क्योंकि रिटेल ट्रेडर ही ज़्यादातर छोटे लेवल का इन्वेस्ट करते हैं, बड़े-बड़े बल्क डील होते हैं इसमें, लेकिन वो लोग एक घंटे के लिए होता है, दस दिन के लिए होता है, वो लोगों का गेम होता है, एक बहुत बड़ा गेम चलता है पेनी स्टॉक में, आप लोगों को पता ही है। तो GTL infra जैसे शेयर में हमें उतना ही निवेश करना चाहिए कि जितना, जैसे मैं क्या बोला कि हज़ार रुपया अगर हम लोग लगाते हैं, सोलह सौ रुपया अगर लगाते हैं GTL infra में, तो सोलह सौ रुपया जो है वो कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है। लेकिन अगर ये सोलह सौ मतलब कितना अमाउंट है, बहुत बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, लेकिन अगर ये अमाउंट अगर खुदा न खासा कल डूब भी जाता है, कंपनी डीलिस्टिंग भी हो जाता है, तो हमें उतना असर नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर पचास हज़ार लाख रुपया लगा देते हैं तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा, मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा है बट आपके लिए पता नहीं। तो हज़ार रुपया अगर लगाते हैं, अगर ये कंपनी चलता है, क्योंकि फाइव जी के टावर बनाता है ये कंपनी, आप लोगों को पता है, तो फाइव जी का जो टावर बना है, आ-, आने वाले समय में सारी कंपनी से सरकार ऑलरेडी डील हो रहा है कि हर कंपनी अपना फाइव जी फ़ोन बना रहा है, ठीक है। तो सीधी सी चीज़ है, फाइव जी फ़ोन बना रहे हैं, हम लोग फोर जी की तरफ नहीं रहने वाले, फाइव जी की तरफ बढ़ने वाले हैं। तो फाइव जी की तरफ बढ़ेंगे तो और भी इसका, इसके क्षेत्र में ग्रोथ लेवल बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। आप लोगों को खुद समझना चाहिए क्यों टी टी एम एल हमें दो सौ ढाई सौ रुपये पे ट्रेड कर रहा है और कि वे वही काम करने वाला शेयर जो एक रुपया साठ पैसे पे ट्रेड कर रहा है। सीधी सी चीज़ है कि इस कंपनी में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा कर्ज हो चुका है और तभी जाके इस कंपनी इस लेवल पे ट्रेड कर रहा है। आज के दिन देखिए ओवरऑल मार्केट हम लोग देखें तो निगेटिव में ही परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिला, लेकिन इसमें देखें तो ना निगेटिव हुआ ना पॉजिटिव हुआ, ऑलरेडी लगभग जितना पे ओपन हुआ उतना ही पे स्टॉक क्लोज हो गया। पाँच दिन की अगर हम डेटा देखें तो पाँच दिन में इस स्टॉक ने भी ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो नौ परसेंट का गिरावट किया है और वन मंथ का डेटा देखें तो ऑलमोस्ट बराबर कर दिया है। आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो सीधी सी चीज़ है कि हमें GTL infra में उतना ही निवेश करना चाहिए जितना कि हम एक लॉस मतलब रिकवर कर रहे हैं, लॉस बर्दाश्त कर सके। आप लोगों को पता है पेनी स्टॉक एक ऐसा स्टॉक होता है, कोई भी हो पेनी स्टॉक, अगर हम पांच पेनी स्टॉक लगाते हैं अपने पोर्टफोलियो में तो उसमें से एक भी चल गया ना तो वो हमारा सारा पैसा रिकवर कर देगा, लेकिन अगर नहीं चलेगा तो वो डूब जाएगा। पेनी स्टॉक का मतलब ये तो एकदम छोटा अमाउंट लगता है, लेकिन अगर उस दस मतलब पाँच पेनी स्टॉक में से एक भी चल गया तो हमारा जो भी इन्वेस्टमेंट है उसके कई गुना ज़्यादा रिटर्न बना के दे सकता है। तो GTL infra में मेरा लगातार क्यों ये सुझाव रहता है कि आप लोगों को GTL infra में निवेश कर लेना चाहिए और ज़्यादा नहीं हज़ार, मैं लगातार बोलता हूँ कि हज़ार क्वांटिटी, बहुत लोग कमेंट में आके बोलते हैं कि हज़ार क्वांटिटी से क्या करोड़पति बन जाएंगे, तो क्या अगर आप एक करोड़ रुपया लगा देंगे तो क्या आप इसमें उतना रिस्क लेने के लिए कैपेबल हैं, कैपेसिटी ऐसे कि एक करोड़ रुपया ऐसे पेनी स्टॉक में जिसके ऊपर इतना डेप्थ हो, इतना कर्जा हो, उस स्टॉक पे हम लोग इतना इन्वेस्टमेंट कर दें, तो कभी नहीं। पेनी स्टॉक में हम लोग उतना ही लगाएंगे जितना कि हो सके। वहीं बात करें तो आज के दिन ऑल ओवर मार्केट हमें निगेटिविटी देखने को मिला और साथ ही साथ GTL infra, GTL infra की बात करें तो GTL infra में हमें उतना ही निवेश करना चाहिए जितना कि हमें आने वाले समय में उसको लॉस भी हो जाए तभी बर्दाश्त करें, और लेकिन लॉस नहीं होगा। अभी के डेट में जो लोग इस लेवल पे निवेश होंगे, मतलब गिरने वाला अब कितना गिरेगा, ऑलरेडी बहुत गिर चुका है तो इससे ज़्यादा नहीं गिरेगा। इस इस लेवल पे भी अगर हम लोग पोजीशन बनाते हैं तो आने वाले समय में एक अच्छा प्रॉफिट ले सकते हैं। अगर आप लोग GTL infra का चार्ट देखो तो GTL infra का हम वन डे का कैंडल ओपन किए हैं, देखिए आप लोग, तो ऑलरेडी ये GTL infra जो है ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो अगस्त के महीने में GTL infra almost चार रुपये का जो लेवल था उसको इसने टच किया था, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। लेकिन पिछले कुछ महीनों से जो स्टॉक है इसी रेंज में कारोबार करते हुए देखने को मिल रहा है। तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट आने वाला है, अगर क्वार्टर फोर का रिजल्ट जैसे इस स्टॉक का बेहतर आता है हमें एक बहुत अच्छा अपसाइड ही मूवमेंट देखने को मिलेगा और फिर ये स्टॉक जो है upper circuit to upper circuit भागते हुए देखने को मिल सकता है। तो हमें GTL infra में मैं लगातार बोल रहा हूँ कि पेनी स्टॉक है, नॉर्मल निवेश करेंगे जिससे हमें आने वाले समय में एक अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि डीलिस्टिंग नहीं होगा, क्योंकि अभी भी इसका टावर मार्केट में बहुत सारे चल रहे हैं, ऐसा नहीं है, इसका रेवेन्यू आ रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इस अपने डेप्थ को, अपने कर्ज को इम्प्रूव करते हुए देखने को मिल रहा है। तो बहुत लोग ये रूमर फैला रहे हैं कि GTL infra डीलिस्टिंग हो जाएगा, ऐसा कुछ होने वाला है। तो अभी ऐसा कोई न्यूज़ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि ऑलरेडी इसका बहुत सारा टावर जो है मार्केट में चल रहा है। टीटीएमएल की बात करें तो टीटीएमएल का भी चल रहा है, इसका भी चल रहा है। तो और भी कंपनी ने ऑलरेडी आपको न्यूज़ भी मैंने उस दिन कवर किया हुआ था कि कंपनी जो है हर कंपनी को अपना ग्रीन सिग्नल दे दिया है कि सारे कंपनी के साथ 5G के तरफ काम करने वाला है स्टॉक। तो ये सारी चीज़ हो जाती है। साथ ही साथ आप लोगों को मैंने ये भी न्यूज़ बताया था कि इसमें कितने बड़े बड़े कंपनी है जिसका निवेश है, जिसमें आईसीआईसीआई बैंक था, एलआईसी था, बैंक ऑफ इंडिया था, ये बड़ी बड़ी बैंक्स जो है जिसका अच्छा खासा होल्डिंग है इस स्टॉक में। अभी प्रमोटर की होल्डिंग बहुत कम हो चुका है, बट फिर भी अभी जो है बड़े बड़े कंपनी का है जो अभी भी इसमें अच्छा खासा होल्डिंग बना हुआ है। तो GTL infra सीधी सी चीज़ है कि एक पेनी स्टॉक है, हमें उतना ही निवेश करना चाहिए जितना कि हम लोग एक लॉस रिकवर कर सकते हैं, और सीधी सी चीज़ है लॉस बर्दाश्त कर सकते हैं और ज़्यादा नहीं कभी भी निवेश करना चाहिए। मैं तो यही बोलता हूँ, अब पहले भी बोलता हूँ, अभी भी मैं यही चीज़ बोलता हूँ कि GTL infra आने वाले समय में एक अच्छा पॉजिटिविटी दर्शा सकता है, बट अभी जो है इसी लेवल पे कारोबार कर रहा है। और Q4 का रिजल्ट अगर आता है अच्छा आता, आता है, क्योंकि क्वार्टर थ्री का भी ठीक आया था और क्वार्टर फोर का रिजल्ट अच्छा आता है, तो हमें तेज़ी देखने को मिल सकता है इस स्टॉक को लेकर के। बट फिलहाल देखें तो ऑलमोस्ट अभी मार्केट जो है हमें निगेटिविटी में ही देखने को मिल रहा है। ऑल ओवर मार्केट आज के दिन अच्छा खासा गिरावट से देखने को मिला है। आप लोग यहाँ देख ही सकते हैं कि आज का मार्केट का क्या हालत रहा है। सेंसेक्स की बात करें, सेंसेक्स भी आप लोग यहाँ पे देखिए 1100 पॉइंट से अच्छा खासा वो भी है। निफ्टी 50 का भी वही सीन चल रहा है, सब रेड में ही क्लोजिंग। निफ्टी बैंक भी देखिए, निफ्टी मिड कैप देखिए, ऑल ओवर मार्केट क्लोजिंग से ऑल ओवर मार्केट डाउन चल रहा है, उसके वजह से भी इस स्टॉक में अभी तेज़ी नहीं देखने को मिलेगा। बट Q4 का रिजल्ट के बाद इसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिल सकता है दोस्तों। तो ओवरऑल बात करें तो GTL infra में हमें बहुत कम लेवल का निवेश करना चाहिए। दोस्तों किसी भी स्टॉक से रिलेटेड आपको जानकारी चाहिए तो आप हमें डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, डायरेक्ट वहाँ रिप्लाई देते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।